गुड इवनिंग दोस्तों, how are you all. I hope आप अपने अपने घर पे सेफ है, स्वस्थ है और अपना अपना काम अपने अपने तरीके से कर रहे हैं। दोस्तों आज आपके लिए लेकर आया हूँ एक रिव्यू, एक प्रोडक्ट रिव्यू। ये एक biking एक्सेसरी का रिव्यू है। हालांकि इस प्रोडक्ट का मैंने कुछ दिनों पहले अपने ही इस चैनल पर अनबॉक्सिंग किया था। हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ BBG iconic snail riding gloves के बारे में। ये वो gloves है जिसका मैंने अनबॉक्सिंग कुछ ही दिनों पहले, एक अप्रॉक्स एक या डेढ़ महीने पहले मेरे इस चैनल पे किया था। वो अनबॉक्सिंग का वीडियो आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी, अगर यहाँ पर इस Link पे क्लिक करेंगे तो। दोस्तों इस प्रोडक्ट के बारे में बात करने से पहले अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को Like करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद वो नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाएं। प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। आइए बात करते हैं प्रोडक्ट के बारे में। सो, जैसा कि मैं कह रहा था, BBG Snail Iconic Riding Gloves मैंने ऑनलाइन ही लॉकडाउन में इस ऑर्डर किए थे। मुझे कहते हुए ये बहुत अच्छा लग रहा है कि जो भी उनका कस्टमर सर्विस है उनसे मुझे काफ़ी मदद मिली। जब मैंने उनके तरफ से ये ऑर्डर किया, मैंने ऑर्डर किया तो ऑनलाइन, हालांकि अगर देखने जाओ तो दो तरह के सेम मॉडल मिल रहे थे उनके साइट पर, same BBG iconic snail gloves, लेकिन दो अलग-अलग कंपनी, दो अलग-अलग कीमतों पे वो मिल रहे थे। एक कीमत थी अप्रॉक्स साढ़े तीन हज़ार रुपये और दूसरी कीमत थी अठारह सौ रुपये। जो डिस्काउंटेड प्राइस था वो एक्चुअली पुराने बैच का था। उसके इस जो ये पैच होता है सेलफोन पैच, अगर आप ये सेलफोन पैच जो है यहाँ पे दिख रहा है सेलफोन टच पैड पैच, उसका इशू था और ये उन्होंने क्लियरली वेबसाइट पे मेंशन किया था और इसीलिए इस वाले बैच के ऊपर भारी डिस्काउंट था और वही डिस्काउंट वाला प्रोडक्ट मैंने ख़रीदा था। जब मैंने इसे ऑर्डर किया तो मुझे उनके तरफ से एक मैसेज आया जिसमें उन्होंने एक हाथ की इमेज भेजी थी, जिससे उन्होंने कहा था कि इसे आप मेजर करें, अपने हाथ को मेजर करें और हमें मेजरमेंट वापस भेजें। जब मैंने उन्हें मेजरमेंट भेजा तब उनके तरफ से मुझे मैसेज आया कि सर आपने जो साइज़ सिलेक्ट किया वो गलत है according to the measurement, please आपको ये साइज़ सूट करेगा। और उनका कहना बिल्कुल भी सही था। ये जो साइज़ है वो हाइट के तौर पर मुझे काफ़ी अच्छे तरीके से फिट हो रही है, बट विड्थ काफ़ी ज़्यादा लग रही है मुझे इस gloves की। अगर आपको मैं दिखाऊं यहाँ पर तो अगर आप देख सकते हो तो ये gloves मेरे दिख रहे हैं पहनने के बाद और ये मेरे हाथ के साइज़ है, तो आप देख सकते हो कितना बड़ा लग रहा है मेरा हाथ, क्योंकि इसका जो फिटिंग है वो एकदम स्नग फिट नहीं है। हालांकि मेरी उंगलियों को कहीं पर भी दर्द नहीं हो रहा है, ना ही यहाँ पर कहीं पर भी लूज़ मोशन की बात हो रही है, you know थोड़ा सा लूज़ वगैरह कुछ नहीं लग रहा है, इट्स क्वाइट स्टर्डी। gloves का एक ओवरऑल जो ग्रिप है यहाँ पर ये बहुत बढ़िया लग रहा है, gloves का जो ग्रिप है वो। सेकेंडली अगर आप यहाँ पर देख पा रहे हो तो ये जो स्ट्रेचेबल मटेरियल है वो बहुत अच्छा है। gloves मैं दो या तीन राइड्स में पहन चुका हूँ, हालांकि जो राइड्स थी छः या आठ घंटों की, उससे ज़्यादा नहीं थी, बट, uh, उसमें कहीं पर भी मुझे दर्द नहीं हुआ हाथों में। हाँ, शुरुआत में थोड़ा सा दर्द होता है, मैं ना नहीं कहूँगा, बट धीरे धीरे आप, uh, यूज टू हो जाओगे इन gloves के लिए। इसका जो ये मटेरियल भी है टीपीयू मटेरियल, अगर आप देख पा रहे हो अभी यहाँ पर कैमरा पे, ये बहुत हार्ड मटेरियल बहुत अच्छा है। हालांकि मैं गिरा नहीं और उसी की वजह से मैं इसे टेस्ट नहीं कर पाया, you know एक जो फॉल टेस्ट होता है वो नहीं हो पाया। इस तरफ यहाँ पर, अ, एक सॉफ्ट मटेरियल है, इस तरफ कहीं पर भी, अ, हार्ड कोटिंग नहीं है। सो वो अगर हार्ड मटेरियल होता तो ज़्यादा बेहतर होता। पीछे की तरफ ये जो हार्ड नकल्स है वो बहुत ही बढ़िया है, उसका कुछ दर्द नहीं होता और एक सिक्योर फीलिंग देता है। और उसमें वेंटिलेशन भी, जैसा कि आप देख पा रहे हो, इसमें वेंटिलेशन काफ़ी अच्छा है, आपको उतना पसीना नहीं आता जितना, हालांकि मैंने रेनिंग सीजन में राइड किया था तो वैसे भी ज़्यादा गर्म था नहीं, इसे मैं समर में जब राइड करूँगा तो ज़्यादा अच्छे से पता चलेगा। बट थोड़ा बहुत पसीना तो आया, मैं ना नहीं कहूँगा, बट हाँ उतना पसीना नहीं आया जितना मैं एक्सपेक्ट कर रहा था। नंबर टू, ये वाटरप्रूफ बिल्कुल भी नहीं है। अगर ये बारिश में भीगते हैं तो मेक श्योर कि आप इसे अच्छे से सुखाते हो और इसे अच्छे से रखते हो, क्योंकि ये लेदर है, ये ख़राब होने के चांसेस है। इसके बारे में हम आगे और बात करेंगे। Talking about the grip of it, ये जो वेलक्रो है ये बहुत ही बढ़िया है। ये काफ़ी बार मैं खोलना बंद करना कर चुका और लेकिन इसकी जो सिलाई है वो उधड़ी नहीं है यहाँ पे, you know ये बहुत अच्छे तरीके का वेलक्रो है। सेकेंडली, इसमें अगर आप देखोगे यहाँ पर तो ये एक हुक दिया हुआ है उन्होंने, तो आप क्या कर सकते हो कि, अ, आप इस हुक को इस gloves के साथ लगाकर अपने जैकेट में या बैग पे अटका सकते हो। तो it's a very good thing that they have thought of this thing, you know, जिससे एक राइडर की परेशानी थोड़ी सी कम हो सकती है। ये देखो, ये हो गया, ये मैं इतने से क्लिप पे ये दोनों अटका दिए और फिर इसे मैं अपने जैकेट में लगा सकता हूँ। The best thing what I have liked about this gloves is the internal cushioning. ये जो कुशनिंग है यहाँ पर ये बहुत बढ़िया है, इट इज़ वेरी कंफर्टिंग और इससे बिल्कुल भी तकलीफ नहीं होती। हाँ, जैसा कि उन्होंने साइट पर कहा था, इसका जो ये टच सेंसिटिविटी है वो ख़राब होने लगा है ऑलरेडी। मैं आपको दिखाता हूँ, मेरे एक हैंड का ऑलरेडी ख़राब हो चुका है यहाँ पे, इफ़ यू कैन सी, ये देखिए यहाँ पे ख़राब हो गया है। बट ये जो टच सेंसिटिविटी है it's good, I won't say it's best और I won't say it's bad, it's good. थोड़ा सा तकनीक आपको यूज़ करना पड़ता है, थोड़ा सा टेक्निकली आपको थोड़ा सा एंगल वगैरह शिफ्ट करना पड़ता है उंगली का टच करने के लिए। थंब पर भी है और फर्स्ट फिंगर पे भी है, दोनों gloves पे, which is good. Again there is a good product protection for the pinky finger. यहाँ पे सॉफ्ट प्रोटेक्शन है but they have given it a good protection here. Then again अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर भी एक अच्छा खासा प्रोटेक्शन दिया हुआ है। अगर आप ऐसे गिरते हो you know तो एक थोड़ा सा कुशनिंग है जिससे मदद मिलती है। Coming to the things which I have not liked about this gloves, number one, कहीं ना कहीं पर ये थोड़े से लूज लगे मुझे in terms of width, you know, ये स्नग फिट नहीं है। जो एक होता है ना कि gloves मेरे हाथ का ही हिस्सा बन गए, ये फीलिंग नहीं आता। ऐसा लगता है कि बहुत बड़े-बड़े हाथ मैंने रखे हैं। Uh, sec number one. Number two, they are very prone to fungus. Because मैंने बारिश में राइड की थी तो थोड़े बहुत भीग चुके थे। उसके बाद मैं घर पे आने के बाद इन्हें पोंछ कर अच्छे से पंखे के नीचे सुखाने के बाद मैंने उसे इस पॉकेट में डाल के रखा था। एंड आई मेड श्योर कि ये किसी डैम्प जगह पे ना रहे, जहाँ पे जनरली मेरा biking एक्सेसरी होता है वहीं पे मैंने इसे रखा था। बट अभी आप इमेज देख रहे होंगे कितना फंगस लगा था within a span of a week. बहुत जल्दी फंगस पकड़ा था। शायद ये इसके वजह से हो रहा है क्योंकि मटेरियल ऐसा है, शायद ऐसे मटेरियल्स के साथ हमेशा ऐसा होता है। But I was not expecting कि इतना फंगस लगेगा विद इन अ वीक और सो। और मैं हर हफ्ते राइड कर रहा था कुछ पिछले कुछ दो तीन हफ्तों से, तो एवरी वीक मैं इसे आउट कर रहा था। तो फाइनली मैंने अभी डिसाइड किया कि इसे मैं अंदर ही नहीं रखूँगा, इसे you know बाहर ही रखूँगा हवा में, तो इसे फंगस लगेगा भी तो भी मैं इसके तरफ देख सकता हूँ। यहाँ पे I don't know if you can see, but ये देखिए यहाँ पर फंगस आपको अभी भी दिख रहा होगा, इसके ऊपर दिख रहा है, you know, so which is not a good thing. ठीक है, फंगस लगता है, यू नो, um, लेदर है, I can understand, but within a week becomes थोड़ा सा गड़बड़ मेरे लिए। आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग, क्योंकि मैं हर हफ्ते इसे बाहर निकाल रहा था। फर्स्ट एक हफ्ते में ही इसे फंगस लग गया, आपको मैंने ऑलरेडी इमेज भी दिखा चुका हूँ। So that's all from my side. Other than that I have loved the gloves. I would suggest अगर आप वो सेल अभी भी चालू है और अठारह सौ रुपये के अंदर अंदर ये है तो this is a steal, this is a major steal. Please, uh, इसे खरीदिए and enjoy the riding. This will give you a good confidence and a good protection also, for sure. Also अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, नीचे कमेंट करें, मुझे बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा, और इसे सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल दबाएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। और भी कई सारे प्रोडक्ट्स के अनबॉक्सिंग और रिव्यूज़ लेकर आऊँगा। तब तक स्टे होम और go out, but do wear mask, keep doing sanitization and please keep maintaining social distancing. हमें हमारी केयर करना बहुत ज़रूरी है। मिलूंगा आपको अगले ऐसे वीडियो में किसी और प्रोडक्ट के साथ या किसी और फिल्म के साथ। तब तक have a nice day, bye bye.